हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। मैं Pankaj अग्रहरी आप लोगों का Agra Hari Academy की तरफ से स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग एक्सरसाइज 2.3 के question number 4 और 5 को सॉल्व करने वाले हैं। question number 4 और 5 को सॉल्व करने वाले हैं। स्टूडेंट्स, इसके पहले की क्लास में हमने question number 1, 2 और 3 को सॉल्व कर लिया है। अगर आप लोग question number 1, 2, 3 को देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, आप लोग वहां से स्टडी कर लेना। तो चलिए हम लोग question number 4 पर चलते हैं और देखते हैं हमारा question number 4 क्या है। तो चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो question number 4 आप लोग यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है। question number 4, गुणनखंड ज्ञात कीजिए। हमें क्या निकालना है? हमें गुणनखंड निकालना है। तो चलिए हम लोग गुणनखंड निकालते हैं। फर्स्ट नंबर देखिए क्या दिया है, twelve x square minus seven x plus one, और हमें इसका गुणनखंड निकालना है। तो गुणनखंड हम लोग कैसे निकालते हैं आप लोग समझिए। यहाँ पे जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट, कोफिशिएंट का मतलब गुणांक, एक्स स्क्वायर का जो गुणांक है उस गुणांक को हम लोग अचर पद से मल्टीप्लाई कर लेंगे। मल्टीप्लाई करिए, एक्स स्क्वायर का जो गुणांक है क्या है, 12 है, और जो हमारा अचर पद क्या है, 1 है। तो 12 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे 12 हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए हमारा 7 है, 7 या माइनस सात एक्स है। हमें इसको कुछ इस तरीके, इस 12 को कुछ इस तरीके से ब्रेक करना है कि हमारे पास जोड़ने या घटाने के बाद क्या आना चाहिए, 7 आना चाहिए। क्या आना चाहिए, माइनस सात आना चाहिए। तो स्टूडेंट समझिए, अगर हमने, अगर हम लोग माइनस चार गुणे माइनस तीन कर दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, प्लस बारह आ जाएगा। और हमें माइनस सात एक्स चाहिए, तो इसके लिए अगर हम लोग यहाँ पे माइनस चार एक्स माइनस तीन एक्स कर दें, देखिए इसको मल्टीप्लाई कर रहे थे हमारे पास 12 भी आ रहा है, और इसको जब हम लोग देखिए minus four x minus three x को ऐड कर रहे हैं तो हमारे पास क्या आ जा रहा है, माइनस सेवन एक्स भी आ जा रहा है। तो यहाँ पे इसका गुणनखंड क्या हो जाएगा, देखिए माइनस सात एक्स के स्थान पे हम लोग क्या रखेंगे, minus four x minus three x. यहाँ पे आप राइट कर दीजिए, बारह एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स के स्थान पे रख दीजिए minus four x minus three x plus one, और इसको हल कर लीजिए। देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे चार एक्स है, यहाँ पे भी, यहाँ से हम लोग चार एक्स कॉमन कर सकते हैं, कर लीजिए। तो चार तिया बारह, यहाँ पे तीन एक्स हो गया माइनस वन। यहाँ पे देखिए माइनस हमने यहाँ पे वन कॉमन किया तो ए माइनस वाला क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और ए वाला प्लस वाला क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, यहाँ पे थ्री एक्स माइनस वन है, तो हमने थ्री एक्स माइनस वन क्या किया, कॉमन कर लिया, तो बचा क्या हमारे पास, फोर एक्स माइनस वन। हमें गुणनखंड निकालना था तो हमारे पास इसका गुणनखंड क्या आ गया, देखिए Three x minus one into में फोर एक्स माइनस वन, और यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग इसके सेकंड नंबर पर चलते हैं और देखते हैं इसका सेकंड नंबर क्या है। चलिए हम लोग इसके सेकंड नंबर पर चलते हैं। सेकंड नंबर देखिए क्या दिया है, हमें इसका गुणनखंड निकालना है, तो राइट कर लीजिए क्या लिखा है, two x square plus seven x plus three. हमें इसका गुणनखंड निकालना है, तो चलिए हम लोग इसका गुणनखंड करते हैं। देखिए एक्स स्क्वायर का गुणांक को मल्टीप्लाई करेंगे अचर पद से, तो तीन को मल्टीप्लाई कर लीजिए किससे, दो से, तो हमारे पास क्या हो गया छः। इस छः को हमें इस तरीके से ब्रेक करना है कि हमारे पास जोड़ने या घटाने के बाद सात आना चाहिए। तो आप लोग सोचो, अगर हम लोग तीन गुणे दो करें तो तीन दूनी छः हो जाएगा, लेकिन तीन दो हमारा पाँच हो जाएगा, सात नहीं आ रहा है। आप लोग और सोचो, और अगर हम सात, अगर हम लोग छः गुणे एक कर दें, देखिए अगर हम लोग छः गुणे एक कर दें तो हमारे पास क्या हो जाएगा छः, और अगर हम लोग six x plus one x कर देंगे तो हमारे पास देखिए प्लस का सेवन एक्स आ जा रहा है, यानी कि इस सेवन एक्स के स्थान पर हम लोग क्या रखेंगे, सिक्स एक्स प्लस एक्स, यही आप यहाँ पे रख दीजिए, रखिए two x square plus seven x, और सेवन एक्स के स्थान पे क्या रखना, six x plus one x, और यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री प्लस थ्री। हल कर लीजिए स्टूडेंट्स इसको। देखिए हमको दिख रहा है कि अगर हम लोग यहाँ से क्या कॉमन कर सकते हैं, हम लोग दो कॉमन कर सकते हैं, दो कॉमन कर लिया, एक्स भी कॉमन कर सकते हैं, कॉमन हो गया, बचा क्या, दो एक्स निकल गया तो यहाँ पे एक्स बचा, प्लस देखिए यहाँ से हमारा दो निकल गया है, एक्स भी निकल गया है, तो क्या बचा है थ्री, यहाँ पे प्लस वन हमने कॉमन किया तो एक्स प्लस थ्री इस तरीके से बचा। अब यहाँ पे देखिए एक्स प्लस थ्री यहाँ पे भी है, एक्स प्लस थ्री यहाँ पे भी है, तो एक्स प्लस थ्री को हम लोग यहाँ पे राइट कर लेंगे और ये हमारा क्या हो जाएगा two x plus one. Next देखिए यही हमारा क्या हो गया, यही हमारा सॉल्यूशन हो गया, हमें गुणनखंड ही निकालना था और यही हमारा क्या हो गया, इसका हल हो गया, यही आंसर हो गया। देखिए गुणनखंड कितना आसान है, आपको बस थोड़ा सा सोचना है, थोड़ा सा आप लोग सोच ले गए तो आप लोग आसानी से कर ले जाइएगा। चलिए अब हम लोग इस थर्ड नंबर को सॉल्व कर लेते हैं। थर्ड नंबर को देखिए क्या दिया है, थर्ड नंबर हमें क्या दिया, six x square, six x square plus five x और माइनस क्या है, माइनस सिक्स है, तो राइट कर लो।
माइनस सिक्स। और हमें इसका क्या करना है, गुणनखंड करना है। तो चलिए हम लोग इसका गुणनखंड करते हैं। अब लोग थोड़ा सा रफ वर्क करते हैं, रफ वर्क करिए। देखिए इस सिक्स को एक्स स्क्वायर का गुणांक है ना, एक्स स्क्वायर के गुणांक को आप अचर पद से मल्टीप्लाई करिए। तो हमने सिक्स को मल्टीप्लाई किया किससे, माइनस सिक्स है यहाँ पे, तो माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थर्टी सिक्स आ गया। हमें माइनस थर्टी सिक्स चाहिए, लेकिन इसको कुछ इस तरीके से ब्रेक करें कि जोड़ने या घटाने के बाद हमारे पास क्या आना चाहिए, पाँच भी आना चाहिए। तो आप लोग सोचिए हम लोग क्या कर सकते हैं, क्या हम लोग चार तिया बारह कर सकते हैं, नहीं कर सकते। अगर हम लोग बारह तिया छत्तीस कर सकते हैं, नहीं कर सकते, लेकिन हम लोग नौ चौक छत्तीस कर सकते हैं। देखिए हमें प्लस पाँच एक्स चाहिए, अगर हम लोग नौ गुणे माइनस चार कर दें तो हमारे पास क्या माइनस छत्तीस आ रहा है, हाँ। अब यहाँ पे देखिए अगर हम लोग plus nine x minus four x कर दें तो क्या हमारे पास प्लस फाइव एक्स आ रहा है, हाँ। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, इसका गुणनखंड हो जाएगा। इसी तरीके से स्टूडेंट्स आपको सोचना है, पाँच एक्स के स्थान पर ही रखना है, रख दीजिए six x square plus nine x minus four x minus six. हल करिए, देखिए क्या हो जाएगा। यहाँ पे सिक्स एक्स स्क्वायर, यहाँ पे नाइन एक्स है, हमको दिख रहा है कि हम लोग तीन एक्स कॉमन कर सकते हैं, तो तीन एक्स हमने कॉमन किया, तीन दूनी क्या हो जाएगा छः, तीन कॉमन हो गया ना, तीन दूनी छः, और यहाँ पे क्या बचा एक्स, और यहाँ से हमारा तीन एक्स निकल गया है, क्या बचा है तीन त्रिका नौ, और एक्स तो निकल ही गया है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे हम लोग क्या कॉमन कर सकते हैं, टू माइनस टू कॉमन किया तो दो दूनी चार, यहाँ पे एक्स बचा, भाई दो कॉमन किया हमने तो दो एक्स बचा ना, यहाँ पे क्या हो जाएगा दो तिया छः। अब टू एक्स प्लस थ्री यहाँ पे भी है, टू एक्स प्लस थ्री यहाँ पे भी है, तो इसको आप लोग कुछ इस तरीके से राइट कर लीजिए, टू एक्स प्लस थ्री, और यहाँ पे देखिए क्या बचा थ्री एक्स माइनस टू, तो राइट कर लो थ्री एक्स माइनस टू, और स्टूडेंट्स यही हमारा क्या हो गया, यही हमारा आंसर हो गया, तो राइट कर लीजिए। चलिए अब हम लोग फोर नंबर को सॉल्व कर लेते हैं और देखते हैं हमारा फोर नंबर क्या है। चलिए हम लोग इस फोर नंबर को सॉल्व करते हैं। क्या दिया है three x square minus x minus four, हमें इसको हल करना है, इसका गुणनखंड निकालना है। तो आप लोग फर्स्ट स्टेप में क्या करोगे, एक्स स्क्वायर के पास जाना है और देखना है उसका जो गुणांक है वो क्या है। इसका गुणांक थ्री है, इस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे इस माइनस फोर से, मल्टीप्लाई कर दीजिए। थ्री को हमने माइनस फोर से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास क्या आ गया, माइनस बारह आ गया।
इसको हमें कुछ इस तरीके से ब्रेक करना है कि हमारे पास माइनस एक्स आना चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे सोचिए, आप लोग सोचिए थोड़ा सा और थोड़ा सोचिए, क्या आपके दिमाग में कुछ क्लिक किया? हाँ, अगर हम लोग चार तीन बारह करें तो हमारे पास कुछ इस तरीके से आ गया, लेकिन हमें माइनस बारह चाहिए और यहाँ पे माइनस एक्स चाहिए। माइनस एक्स लेने के लिए जो हमारा बड़ा वाला होगा उसे माइनस करेंगे और छोटे वाले को प्लस करेंगे, तो माइनस चार गुणे तीन करेंगे तो माइनस बारह हो जाएगा। और यहाँ से देखिए माइनस चार एक्स प्लस तीन एक्स करेंगे तो हमें माइनस एक्स मिल जाएगा। इतनी बात आप लोग समझ गए। अब इस माइनस एक्स के स्थान पे आप लोग यही रख दीजिए और हमें सोल्यूशन मिल जाएगा। तो यहाँ पे लिखिए three x square minus x के स्थान पे क्या रखना है, minus four x plus three x minus four. हल कर लीजिए। देखिए हमारा क्या कॉमन हो रहा बन रहा है, कॉमन दोनों में क्या है, इसमें इसमें कॉमन क्या है, एक्स, एक्स हमने कॉमन किया, यहाँ पे क्या बचा थ्री एक्स, थ्री एक्स बचा ना, यहाँ से माइनस फोर। यहाँ पे देखिए अगर हम प्लस वन कॉमन कर लें, यहाँ पे जो हमारा आ रहा है यहाँ पर भी वही आना चाहिए, इस बात का आपको ख्याल रखना है। थ्री एक्स माइनस फोर हो गया। अब देखिए थ्री एक्स माइनस फोर यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, तो यहाँ पे हमने कुछ इस तरीके से राइट किया, three x minus four, three x minus four common हो गया, तो बचा क्या एक्स प्लस वन। और हमें इसका गुणनखंड ही तो करना था, यहाँ पे देखिए हमने इसका गुणनखंड कर दिया और यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो my dear students, इस तरीके से हमने question नंबर फोर के चारों सवालों को सॉल्व कर लिया है। चलिए हम लोग नेक्स्ट नंबर पे चलते हैं, question नंबर पाँच। चलिए हम लोग question नंबर पाँच को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखिए question नंबर पाँच हमें क्या दिया है, हमें भी इसमें भी इसका गुणनखंड ही निकालना है। तो चलिए हम लोग इसका गुणनखंड कर लेते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग इसके फर्स्ट नंबर को सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो इसको हम लोग मान ले रहे हैं हमारा क्या है, पी ऑफ एक्स है, तो राइट कर लो P of x is equal to क्या है, x cube minus two x square minus x plus two. अब यहाँ पे देखिए पावर थ्री है और हमें इसका करना क्या है, गुणनखंड। तो इसका एक गुणनखंड क्या हो सकता है इसको पता करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, ये जो यहाँ पे कांस्टेंट हमारा टर्म है, इस कांस्टेंट टर्म के, इस कांस्टेंट टर्म के जितने भी संभावित गुणनखंड है इसको हम लोग लिखते हैं। दो को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, दो गुणे एक लिख सकते हैं, तब भी हमारे पास दो ही आएगा। और अगर हम लोग दो को माइनस दो गुणे एक कर लें, माइनस दो गुणे माइनस वन करें, तब भी हमारे पास क्या आ जाएगा, प्लस दो आएगा।
अब इसमें हम लोग x के स्थान पे दो रखेंगे, तो रखिए, देखिए हमारा p of to क्या हो जाएगा। देखिए जो भी मान रखने पर ये हमारा p of x zero हो जाएगा, वही हमारा क्या होगा, इसका एक गुणनखंड होगा। इस बात को आपके, आपको समझ करके चलना है। देखिए अभी आप लोगों को समझ में आएगा। यहां से हमने क्या किया, अगर हमारा, अगर हमने इसको इसमें रखा, चलिए रख के देखते हैं पहले, दो दूनी चार दूनी आठ हो गया, माइनस दो, और दो दूनी क्या हो जाएगा चार, माइनस दो प्लस दो। हल करिए इसको, देखिए क्या हो जाएगा, माइनस दो से प्लस दो कैंसिल हो गया, आठ, माइनस दो गुणे चार करिएगा तो माइनस आठ हो जाएगा, माइनस आठ माइनस आठ से कैंसिल, यहाँ पे जीरो हो गया। पी ऑफ टू पर हमारा क्या हो जा रहा है, जीरो हो जा रहा है। यानी कि जब हमने x बराबर दो लिया तो x बराबर दो पर ये जो हमारा p of x है जीरो हो गया। तो यहाँ से हम लोग कहेंगे कि जो हमारा x minus दो है, क्या कहेंगे, x minus दो इस p of x का, लिख लो इस बहुपद p of x का, बहुपद p of x का एक गुणनखंड होगा। देखिए हमने गुणनखंड का पता कैसे लगाया, हमने सबसे पहले यहाँ पे जो हमारा कांस्टेंट टर्म था, कांस्टेंट टर्म को के जितने भी संभावित गुणनखंड थे उसमें से कुछ को हमने यहाँ पे राइट किया और उसके बाद हमने एक एक की वैल्यू इसमें रखना स्टार्ट करी। हमारा पहले पे ही हो गया। तो यहाँ से हमें क्या मिला कि जो x minus दो है इस बहुपद का एक गुणनखंड है। तो चलिए हम लोग गुणनखंड करते हैं इसका। तो राइट कर लीजिए, एक गुणनखंड है, यहाँ पे राइट कर लीजिए, पी ऑफ एक्स का एक गुणनखंड है। चलिए अब यहाँ पे राइट करिए, P of x is equal to क्या है, x cube minus two x square minus x plus two. अब जब x minus दो इसका एक गुणनखंड है तो इसमें से इसको हम लोग कुछ इस तरीके से सेट करेंगे ताकि हमें x minus दो कॉमन मिल जाए। तो इस चार पद से इसको हम छह पद में बनाएंगे। तो सोचिए क्या हो सकता है। इसको हम लोग x cube ही रहने देते हैं और हमें कॉमन में चाहिए क्या, x minus two. और सोचिए अगर हम लोग इसको क्या कर दें, हमें माइनस टू चाहिए, हमें क्या चाहिए, माइनस टू चाहिए। तो सोचो अगर हमने इसमें से एक्स स्क्वायर कॉमन कर लिया, एक्स स्क्वायर कॉमन किया, तो हमारा x minus दो बचेगा, यानी कि इसको हम ऐसे ही रहने देते हैं, इसको ऐसे ही रहने दो, हमें x minus two ऐसे ही कॉमन मिल जा रहा है। देखिए हमने x square कॉमन किया तो बचा क्या है यहाँ पे, x square कॉमन हो गया तो x बचा, और यहाँ से x square कॉमन हुआ तो माइनस दो बचा। फिर यहाँ पे देखिए अगर हम यहाँ से वन कॉमन कर लें तो हमारे पास क्या हो गया, x minus दो। स्टूडेंट्स ये हमारा इजीली सॉल्व हो गया, इसमें हमें चार से छः पद बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो देखिए x minus दो यहाँ पे भी है, x minus दो यहाँ पे भी है, तो x minus दो हमने यहाँ से राइट कर लिया और बचा क्या, x square minus one, और इसको हमने इस तरीके से राइट कर लिया। तो यहाँ पे हमें इसका गुणनखंड ही निकालना था और इसका गुणनखंड हमारे पास आ गया है, और इसका गुणनखंड क्या है, x minus दो इंटू में एक्स स्क्वायर माइनस वन, और यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। या फिर स्टूडेंट्स आप लोग चाहो तो इसको थोड़ा सा और ब्रेक कर सकते हो। देखिए कैसे ब्रेक होगा, यहाँ पे लिख लो या क्या हो सकता है, देखिए यहाँ पे x minus दो है, इसको ऐसे ही रहने दो। यहाँ पे हमें दिख क्या रहा, देखिए एक्स स्क्वायर वन को हम लोग लिख सकते हैं वन का square, a square minus b square का फॉर्मूला बन रहा है, a square minus b square, और इसका हम गुणनखंड करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ए प्लस बी और ए माइनस बी हमारा फॉर्मूला होता है। और यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, ए हमारा क्या है, एक्स है, बी हमारा क्या है, देखिए बी हमारा क्या है, वन है, तो ए माइनस बी और a plus b x plus one यहाँ से हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारे पास क्या हो गया,
पहले खाए ले तब।
तो यहाँ से क्या हो गया, x minus a x plus one या फिर एक्स प्लस वन इंटू में एक्स माइनस ए, तो इसको आप राइट कर दीजिए, एक्स प्लस वन इंटू में एक्स माइनस ए और ए भी हमारा आंसर हो गया। तो गुणनखंड करना है, हमने इसको पूरी तरीके से एक्सपेंड कर दिया, ए भी हमारा क्या है, आंसर है। चलिए हम लोग नेक्स्ट नंबर पे चलते हैं और देखते हैं अगला नंबर क्या है। चलिए हम लोग नेक्स्ट नंबर पे चलते हैं। तो स्टूडेंट्स आप लोग अगला नंबर देखिए, सॉल्यूशन हम लोग इसका निकालने वाले हैं। क्या दिया है, x cube minus three x square minus nine x minus five, हमें ये दिया है। अब हम करेंगे क्या, आप लोग सोचिए, यहाँ पे ये जो हमारा कांस्टेंट टर्म है यहाँ पे ये जो हमारा कांस्टेंट टर्म आपको दिख रहा है यहाँ पे माइनस फाइव, इस माइनस फाइव का हम लोग क्या करेंगे, जितने भी संभावित गुणनखंड है उसको राइट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, माइनस फाइव को हम लोग क्या क्या लिख सकते हैं, देखिए माइनस वन इंटू में फाइव एक गुणनखंड इसका हो सकता है, और दूसरा क्या हो सकता है माइनस फाइव इंटू में वन, यही हो सकता है। चलिए अब हम लोग इसमें, इसमें क्या करेंगे, एक बार x is equal to minus one रखेंगे, फिर x is equal to plus one भी रख सकते हैं, फिर यहाँ से देखिए x is equal to five रखेंगे और यहाँ पे देखिए x is equal to minus five रखेंगे। इतना मान हम लोग यहाँ पे रख सकते हैं। और जिस पर ये जो p of x है, इसको हम p of x मान लेते हैं, जिस मान पर x के जिस मान पर ये p of x हमारा जीरो हो जाएगा, वही, वही इसका क्या होगा, एक गुणनखंड होगा। स्टूडेंट्स आप लोग समझ गए होंगे, जिस x के मान पर ये जीरो होगा उसका, चलिए यहाँ पे देखते हैं किस पे जीरो हो जा रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग क्या रख लेते हैं, हम लोग चलिए इसी x is equal to minus one ही इसमें रखते हैं। तो लिखिए x is equal to minus one पर, ऐसे आपको चेक करना पड़ेगा तभी आप निकाल पाइएगा। तो देखिए क्या हो जाएगा, p of x क्या हो जाएगा, x के स्थान पे माइनस वन रखिए। चलिए इसको राइट ही कर लेते हैं, x cube minus three x square minus nine x minus five. तो हम लोग पी ऑफ माइनस वन निकालते हैं, ठीक है, पी ऑफ माइनस वन देखिए क्या हो जाएगा, पी ऑफ माइनस वन, तो यहाँ पे माइनस वन की पावर थ्री हो जाएगा, माइनस थ्री इंटू में माइनस वन की power two minus nine into में माइनस वन माइनस फाइव, इतना हुआ। माइनस वन की पावर थ्री क्या हो जाएगा, माइनस वन, यहाँ पे देखिए माइनस थ्री और इस माइनस वन का स्क्वायर करिएगा तो वन हो जाएगा। यहाँ पे माइनस वन माइनस नाइन क्या हो जाएगा, प्लस नाइन, और यहाँ पे हो गया माइनस फाइव। नेक्स्ट देखिए माइनस वन और माइनस थ्री इंटू वन करिएगा कितना हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा, और minus three minus one minus four हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए plus nine minus five. Students अब आप लोग देखिए यहाँ से माइनस फाइव माइनस फोर क्या हो गया, माइनस नाइन, और यहाँ पे क्या हो गया plus nine, minus nine plus nine क्या हो गया जीरो, हमको फिर से एक ही बार में मिल गया। अब यहाँ से मैं क्या मिला, जो x is equal to minus one पर ये जो p of x है इसकी वैल्यू जीरो हो गई। तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ से देखिए x is equal to minus one पर लिख दीजिए, x is equal to minus one पर p of x क्या है, जीरो है, इसलिए क्या हो जाएगा, इसको इस तरह भेज के लिख सकते हो इस तरीके से x plus one, ठीक है। इसको समझने के लिए इसका जो अपोजिट देखिए x is equal to minus one पर क्या है, p of x zero है, तो जो x plus one है, x plus one p of x का एक गुणनखंड होगा। जब हमें एक गुणनखंड मिल जाता है तो हमें दूसरा निकालने की जरूरत नहीं है, ठीक है। पी ऑफ एक्स का एक गुणनखंड है, तो चलिए जब पी ऑफ एक्स का एक गुणनखंड है तो हम लोग गुणनखंड इसमें से निकाल इसका गुणनखंड कर भी देते हैं। हमें पी ऑफ एक्स देखिए क्या दिया है, आ, लिख लीजिए पी ऑफ एक्स हमें क्या दिया है, x cube minus three x square minus nine x minus five. अब हम लोग इसको ब्रेक करेंगे और कुछ इस तरीके से ब्रेक करेंगे कि हमारे हमें x plus वन कॉमन मिले। तो चलिए अब हमें x plus one चाहिए तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे, देखिए एक्स क्यूब माइनस हमें प्लस वन चाहिए तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, आप लोग सोचिए। अगर हम लोग इसको एक्स स्क्वायर लिख दें, हमने इसको क्या लिखा, एक्स स्क्वायर, तो देखिए यहाँ पे क्या बचा, माइनस थ्री एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे हमने क्या लिखा, प्लस एक्स स्क्वायर। तो देखिए स्टूडेंट्स अब यहाँ पे माइनस देखिए इस तरीके से माइनस थ्री एक्स स्क्वायर है और हमने यहाँ पे प्लस एक्स स्क्वायर कर दिया है। अब यहाँ पे अगर हम लोग माइनस फोर एक्स स्क्वायर करें तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर में से हम लोग एक्स स्क्वायर घटा दें तो हमारे पास माइनस थ्री एक्स स्क्वायर मिल जाएगा। तो हम ये मान करके चल रहे हैं कि जो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर है उसके स्थान पर हमने कुछ इस तरीके से राइट किया। ये हमारा एक्चुअली है क्या, माइनस थ्री एक्स स्क्वायर ही तो है, तो अपनी सुविधा के लिए हम लोग इस तरीके से राइट कर ले रहे हैं, ठीक है students. Minus three x square को हम लोग कुछ इस तरीके से राइट कर ले रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे राइट कर दीजिए तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, minus four x square, minus four x square में से एक एक्स स्क्वायर घटा देंगे तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर ही तो बचेगा। चलिए अब यहाँ पे देखिए हमें एक्स प्लस वन चाहिए तो एक्स प्लस वन हमें यहाँ से कैसे मिल सकता है, आप लोग सोचिए। अगर इस माइनस नाइन एक्स को हम लोग लिख दें माइनस फोर एक्स, यहाँ पे हमने माइनस फोर एक्स किया और बचा क्या, माइनस फाइव एक्स ना, यहाँ पे माइनस फाइव, देखिए माइनस नाइन एक्स को हमने अलग थलग कर दिया और कुछ इस तरीके से किया ताकि हमें यहाँ पर एक्स प्लस वन कॉमन मिले। तो माइनस नाइन एक्स को हमने लिखा माइनस चार एक्स माइनस पाँच एक्स, और यहाँ पे हमारा क्या है, माइनस पाँच है। अब आप लोग देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर, यहाँ पे एक्स क्यूब, हमारा एक्स स्क्वायर कॉमन हो जाएगा, हमने एक्स स्क्वायर कॉमन किया। अब यहाँ पे बचा क्या, एक्स बचा, और यहाँ पे क्या बचा, वन बचा। देखिए एक्स प्लस वन मिल गया। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे माइनस चार एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे चार एक्स है, और हमने अगर यहाँ पे माइनस चार एक्स कॉमन कर लिया तो बचा क्या, यहाँ पे माइनस चार एक्स कॉमन हुआ तो बचा क्या एक्स, और माइनस कॉमन किया तो यहाँ पे क्या बचा, प्लस वन। नेक्स्ट देखिए अब स्टूडेंट्स अगर हमने यहाँ से माइनस पाँच कॉमन किया तो यहाँ पे क्या बचा एक्स, और माइनस फाइव निकाल के ले गए तो यहाँ पे क्या बचा प्लस वन। देखिए हमारा गुणनखंड बन गया। अब यहाँ पे भी एक्स प्लस वन, यहाँ पे भी एक्स प्लस वन, और यहाँ पर भी एक्स प्लस वन, तो एक्स प्लस वन हमारा क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा। अब यहाँ पे बचा क्या, x square minus four x और माइनस फाइव बचा, इस तरीके से बच गया। चलिए अब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं फिर से एक बार। देखिए एक तो गुणनखंड x प्लस वन हो गया है, अब हम लोग इसको भी गुणनखंड के रूप में चेंज कर देंगे। देखिए करिए इसको, अब इस माइनस पाँच को कुछ इस तरीके से ब्रेक करिए, माइनस पाँच को कुछ इस तरीके से ब्रेक करिए, हमारे पास जोड़ने या घटाने के बाद माइनस चार एक्स आना चाहिए, तो इसको इस तरीके से आप समझिए, माइनस फाइव है और इसको अगर हम कर दें पाँच गुणे माइनस माइनस पाँच गुणे एक कर दें तो माइनस पाँच मिल जाएगा, और माइनस पाँच एक्स और अगर प्लस एक्स कर दें तो माइनस चार एक्स मिल जाएगा। तो इस माइनस चार एक्स के स्थान पर हम लोग क्या लिखेंगे, माइनस पाँच एक्स प्लस एक्स। तो राइट कर दीजिए, एक्स स्क्वायर के स्थान पर लिखिए माइनस पाँच x plus x minus five, और इसमें से भी आप कॉमन करिए, एक्स प्लस वन कॉमन कर लीजिए। देखिए एक्स कॉमन है तो एक्स कॉमन करिए, तो यहाँ पे क्या बचा एक्स माइनस पाँच, और यहाँ पे देखिए हमने प्लस वन कॉमन किया तो इस ब्रैकेट में क्या बचा एक्स माइनस पाँच, और इसको हल करके लिख लीजिए, यहाँ पे है एक्स प्लस वन और यहाँ पे क्या है देखिए एक ब्रैकेट में एक्स माइनस पाँच और दूसरे में क्या हो जाएगा एक्स प्लस वन। और स्टूडेंट देखिए हमारा क्या हो गया, गुणनखंड के रूप में चेंज हो गया ना, गुणनखंड हो गया ना इसका, और यही हमारा क्या है सॉल्यूशन है।
यही हमारा आंसर हो गया। तो my dear students, इस तरीके के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपको थोड़ा बहुत सोचना पड़ सकता है। ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे तो क्वेश्चंस को इजीली कर ले जाओगे। चलिए हम लोग नेक्स्ट नंबर पे चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। अगर आप लोग लिखना चाहते हो तो राइट कर लीजिए। चलिए हम लोग नेक्स्ट नंबर पे चलते हैं। चलिए हमारे पास अगला क्वेश्चन आ चुका है, तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। इसको हम मान ले रहे क्या हमारा है, P of x, x cube plus तेरह एक्स स्क्वायर प्लस बत्तीस एक्स और प्लस क्या है, बीस है। अब स्टूडेंट देखिए यहाँ पे बीस है प्लस बीस है और इसका हमें गुणनखंड निकाल, इसका हमें जितने भी संभावित गुणनखंड है इसको ब्रेक कर लीजिए। इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, चार गुणे पाँच लिख सकते हैं, तब भी हमारा बीस हो जाएगा। अगर माइनस चार गुणे माइनस पाँच करें तब भी क्या हो जाएगा, प्लस बीस आएगा। और भी बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन हम लोग किसी एक पे चेक कर लेते हैं, ठीक है। एक बार हम लोग x बराबर चार पे चेक कर लेते हैं और एक बार हम लोग x बराबर पाँच पे चेक करेंगे। यहाँ से देखिए x बराबर आप माइनस चार पे भी चेक कर सकते हो। हम लोग इतना लेकर के चेक करते हैं, ठीक है, x बराबर माइनस पाँच पे। तो चलिए हम लोग सबसे पहले किस पे चेक करें, x is equal to minus चार पर चेक करते हैं। x is equal to minus चार पर, तो देखिए क्या हो जाएगा, p of minus four क्या हो जाएगा, यहाँ पे रख दीजिए माइनस फोर का क्यूब हो जाएगा प्लस तेरह इंटू में माइनस चार का स्क्वायर प्लस बत्तीस इंटू में माइनस चार प्लस बीस, ये हो गया। देखिए यहाँ से क्या होगा, चार चौक सोलह चौका चौंसठ माइनस चौंसठ हो गया। नेक्स्ट देखिए चार चौक सोलह हो जाएगा और तेरह गुणे सोलह करिए, तेरह गुणे सोलह करिए, चलिए लिख देते हैं तेरह गुणे में सोलह। नेक्स्ट देखिए बत्तीस गुणे माइनस चार तो क्या हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस माइनस होगा और चार दूनी हो जाएगा आठ और चार तिया हो जाएगा बारह। नेक्स्ट देखिए प्लस बीस, हल कर लीजिए स्टूडेंट्स। तो देखिए क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, इसको सॉल्व करते हैं माइनस एक सौ अट्ठाईस प्लस एक सौ प्लस बीस, तो माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे एक सौ आठ, यहाँ पे क्या है, माइनस चौंसठ, यहाँ पे राइट कर लीजिए। और देखिए सोलह तो यह अड़तालीस, अड़तालीस के आठ, हासिल क्या बचा चार, सोलह के सोलह चार बीस। देखिए कुछ काम बन रहा, दो सौ आठ में से एक सौ आठ घटाइएगा तो क्या हो जाएगा सौ, और सौ माइनस चौंसठ, यानी कि हमारा जीरो नहीं आया तो एक गुणनखंड नहीं होगा। चलिए स्टूडेंट्स हम लोग कुछ और सोचते हैं। स्टूडेंट देखिए यहाँ पे हमारा बीस है ना, तो बीस को हम लोग बीस गुणे एक भी लिख सकते हैं तो बीस आ जाएगा। इसको हम लोग अगर माइनस बीस गुणे माइनस एक करें तब भी क्या हो जाएगा, प्लस बीस हो जाएगा। तो हम लोग इस माइनस वन पे चेक करते हैं, इस पे भी चेक कर लेते हैं। चलिए तो चलिए हम लोग x is equal to minus one पे चेक करते हैं। X is equal to minus one पर तो p of माइनस वन देखिए क्या हो जा रहा है। यहाँ पे माइनस वन रखिए, माइनस वन की पावर थ्री प्लस तेरह और माइनस वन का क्या हो जाएगा स्क्वायर, और यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा प्लस बत्तीस इंटू में माइनस वन प्लस ट्वेंटी। हल कर लीजिए इसको, माइनस वन की पावर थ्री तो माइनस वन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो वन हो जाएगा और तेरह गुणे वन करेंगे तो तेरह हो जाएगा। बत्तीस गुणे माइनस वन करेंगे तो माइनस बत्तीस और यहाँ पे क्या हो गया बीस, बीस दस तीस, तीन तैंतीस में से एक घटाएंगे बत्तीस, और यहाँ पे देखिए बत्तीस माइनस बत्तीस is equal to क्या हो गया जीरो। यहाँ पे p of minus one पर जो हमारा p of x है वो इक्वल टू हो गया जीरो। तो यहाँ से हम लोग ने क्या देखा, x is equal to minus one पर जो p of x है वो इक्वल हो गया किसके, जीरो के। इसलिए जो x plus one यहाँ पे ये जो हमारा बहुपद है ए वाला, इसका क्या है एक गुणनखंड है। x plus one इस बहुपद का क्या है एक गुणनखंड है। लिख लीजिए। चलिए हम लोग इस बात को राइट कर लेते हैं। इसलिए x plus one दिए गए बहुपद का एक गुणनखंड होगा, बहुपद का एक गुणनखंड है।
इसका क्या है स्टूडेंट्स, एक गुणनखंड है। तो चलिए अब हम लोग इसका गुणनखंड कर लेते हैं। तो देखिए हमें क्या दिया है, हमें दिया है, इसको हमने माना था पी ऑफ एक्स, हमें क्या दिया है एक्स क्यूब प्लस तेरह एक्स स्क्वायर प्लस बत्तीस एक्स प्लस ट्वेंटी। और अब हम लोग इसका गुणनखंड कर लेते हैं। चलिए अब आप लोग यहाँ से देखिए, हमें कुछ इस तरीके से इसको ब्रेक करना है ताकि हमें सब जगह से क्या हो जाए, एक्स प्लस वन कॉमन मिले। हमें कॉमन में क्या चाहिए, एक्स प्लस वन कॉमन चाहिए। तो चलिए हम लोग एक्स प्लस वन को कॉमन करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देखिए, तो यहाँ पे आप लोग देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्या है, एक्स क्यूब है और हमें एक्स प्लस वन कॉमन चाहिए। तो इसके लिए हमें यहाँ पे क्या लिखना होगा, एक्स स्क्वायर लिखना होगा, एक्स स्क्वायर लिखना होगा। तो यहाँ पे हमारे पास बचेगा क्या, बारह एक्स स्क्वायर, यहाँ पे लिख लो बारह एक्स स्क्वायर। अब देखिए जब हम लोग यहाँ से हमें एक्स प्लस वन चाहिए तो यानी कि हमें बारह एक्स कॉमन करेंगे, और जब हम बारह एक्स कॉमन कर लेंगे, बारह एक्स कॉमन करना है ना, तो लास्ट में वन चाहिए, तो इस बत्तीस एक्स को हमें कुछ इस तरीके से ब्रेक करना पड़ेगा। और इसको हम लोग क्या लिखें, वन लेने के लिए यहाँ पे हमें बारह एक्स लिखना पड़ेगा। भाई बारह एक्स कॉमन करेंगे तभी तो यहाँ पे हमें एक्स प्लस वन मिलेगा। अब देखिए आप लोग, अब हमारे हमने बारह बत्तीस एक्स को किस तरीके से लिखा, बारह एक्स प्लस बीस एक्स के रूप में हमने इसको राइट कर दिया कुछ इस तरीके से। अब यहाँ से देखिए हमने एक्स स्क्वायर कॉमन किया तो यहाँ से हमारे पास एक्स बचेगा, एक्स स्क्वायर निकल गया तो यहाँ से एक्स प्लस वन बचेगा। और यहाँ से देखिए हमने बारह एक्स कॉमन किया तो यहाँ से हमारे पास एक्स, ये बारह एक्स निकल गया तो यहाँ से वन प्लस यहाँ से हमने बीस कॉमन किया तो हमारे पास क्या हो गया, एक्स प्लस वन। इतना आप लोग समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखिए, एक्स प्लस वन यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी है, तो हमने एक्स प्लस वन कॉमन कर लिया। अब आप लोग देखिए ब्रैकेट में क्या बचा, एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स प्लस बीस, और इसको, इसका हम लोग फिर से गुणनखंड करेंगे, करिए एक्स प्लस वन, इसको कुछ इस तरीके से बीस को ब्रेक करिए ताकि जोड़ने या घटाने पर हमारे पास क्या आना चाहिए, बारह। तो आप लोग सोचिए हम लोग क्या कर सकते हैं, दस दूनी बीस। चलिए एक्स स्क्वायर प्लस अगर हम दस एक्स लिखें इसको, यहाँ पे लिखे दो एक्स, तो दस दूनी बीस और दस एक्स प्लस दो एक्स क्या हो जाएगा, बारह एक्स। चलिए बीस हो गया, और यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, राइट करिए एक्स प्लस वन यहाँ से हमारा एक्स कॉमन किया हमने, एक्स कॉमन हो गया, तो ब्रैकेट में क्या बचा, एक्स प्लस टेन। और यहाँ से देखिए हमने टू कॉमन किया तो ब्रैकेट में क्या बचा, एक्स प्लस टेन। अब आप लोग फिर से देखिए, यहाँ पे एक ब्रैकेट में हमारा हो जाएगा एक्स प्लस वन और यहाँ पे एक्स प्लस टेन, यहाँ पे एक्स प्लस टेन, तो हो जाएगा एक्स प्लस टेन, यहाँ पे एक्स प्लस टू बचा है तो इसको आप राइट कर लीजिए और यही हमारा क्या हो गया, गुणनखंड हो गया। लिख लो, ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो स्टूडेंट्स आप लोग गुणनखंड को समझ रहे हैं, कोई भी डाउट हो तो आप लोग अपने डाउट को कमेंट बॉक्स में भेज सकते हो या फिर आप लोग अपने डाउट्स को हमारे इस टेलीग्राम चैनल पर भी भेज सकते हो। चलिए हम लोग अगले नंबर पे चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग इस फोर नंबर को सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। क्वेश्चन पढ़िए स्टूडेंट्स, देखिए क्या दिया, टू वाई क्यूब, इसको मान ले रहे हैं हमारा क्या है, पी ऑफ एक्स है, तो P of x is equal to क्या है, two y cube plus y square minus two y minus one, तो इसकी पावर थ्री है। तो इसका गुणनखंड हम लोग कैसे करते हैं आप लोग सोचिए। सबसे पहले यहाँ पे जो हमारा कांस्टेंट टर्म होता है, इस कांस्टेंट टर्म को हम लोग ब्रेक करते हैं, तो ब्रेक कर लीजिए। माइनस वन को हम लोग कैसे लिख सकते हैं कि माइनस वन इंटू में वन करेंगे तब भी वन आएगा। तो हम लोग एक्स is equal to एक बार माइनस वन पे चेक करेंगे और एक बार x is equal to one पे चेक करेंगे। चलिए हम लोग चेक करते हैं x is equal to minus one पर। अगर ये x is equal to minus one पर ए पी ऑफ एक्स हमारा जीरो हो जाता हो जाता है तो एक्स प्लस वन इस बहुपद का एक गुणनखंड होगा। चलिए हम लोग पी ऑफ माइनस वन निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्टूडेंट्स क्या है, वाई है ना, यहाँ पे देखिए वाई है, वाई है, वाई है, तो इसको हम लोग पी ऑफ वाई मान ले रहे हैं, ठीक है। क्या मानेंगे, पी ऑफ वाई, इस बात का आपको ध्यान में रखना होगा। यहाँ पे हम लोग वाई के स्थान पे क्या रखेंगे, माइनस वन, वाई के स्थान पे प्लस वन, इस बात का आपको ध्यान में रखना होगा। चलिए तो रख दीजिए यहाँ पे माइनस वन की पावर थ्री प्लस वाई का वैल्यू क्या रखना है, माइनस वन स्क्वायर हो जाएगा टू, वाई का वैल्यू क्या रखना है, माइनस वन, और यहाँ पे क्या है, माइनस वन है। हल कर लीजिए, वन की पावर माइनस थ्री तो माइनस वन ही हो जाएगा। और चलिए लिख ही देते हैं, प्लस माइनस वन का स्क्वायर करिएगा तो वन हो जाएगा, माइनस टू इंटू में माइनस वन तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और दो गुणे एक क्या हो जाएगा दो। यहाँ पे लिख दीजिए माइनस वन। देखिए माइनस वन प्लस वन से कैंसिल हो जाएगा, और दो गुणे माइनस वन करेंगे तो माइनस दो हो गया, और यहाँ पे क्या हो गया प्लस दो, प्लस दो माइनस दो जीरो हो गया। जो हमारा पी ऑफ माइनस वन है वो इक्वल टू जीरो हो जा रहा है। इसका मतलब जो हमारा x माइनस यहाँ पे है ना, तो minus minus plus a, x minus a इसका क्या होता है, गुणनखंड होता है। गुणनखंड प्रमेय आप लोग जानते होंगे। चलिए तो यहाँ से क्या हो जाएगा x प्लस वन, यहाँ पे ये जो बहुपद दिया गया है लिख लीजिए p of minus one is equal to zero, इसलिए x प्लस वन दिए गए बहुपद का एक गुणनखंड है। स्टूडेंट्स आपको y प्लस वन लिखना है, इस गलती से बचना है, इसलिए y प्लस वन दिए हुए बहुपद का, का एक गुणनखंड होगा, गुणनखंड होगा। चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो p of x यहाँ पे राइट कर लीजिए, p of x is equal to two y cube plus y square minus two y minus two y minus one. अब हम लोग इसको कुछ इस तरीके से ब्रेक करेंगे ताकि हमें हर जगह से क्या मिले, y प्लस वन कॉमन मिले। हमें क्या मिले, हर जगह से y प्लस वन कॉमन मिले। तो चलिए हम लोग इसको हल करते हैं। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स आप लोग देखिए हमें कॉमन में क्या चाहिए, y प्लस वन। हमें कॉमन में क्या चाहिए, y प्लस वन। तो हम लोग y प्लस वन कॉमन निकालते हैं। देखिए क्या करेंगे यहाँ पे, इसको लिखिए टू वाई क्यूब और y प्लस वन कॉमन लेने के लिए यहाँ पर हमारे पास क्या होना चाहिए, यहाँ पे हमारे पास टू वाई स्क्वायर होना चाहिए। इस वाई स्क्वायर को हमने टू वाई स्क्वायर लिखा तो इसका मतलब क्या है, हमें यहाँ से वाई स्क्वायर घटाना भी पड़ेगा। भाई टू वाई स्क्वायर में से वाई स्क्वायर घटाएंगे तो वाई स्क्वायर आ जाएगा। तो इसको हमने कुछ इस तरीके से लिखा। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास माइनस टू वाई है और हमें y प्लस वन कॉमन लेना है, तो यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग सोचिए।
अब यहाँ से अगर हम लोग y माइनस वाई कॉमन ले लेंगे, देखिए इस माइनस टू वाई को हम लोग कुछ इस तरीके से ब्रेक कर देते हैं, माइनस वाई माइनस वन। अब यहाँ से देखिए हमने टू वाई कॉमन किया तो हमारे पास क्या बचा, यहाँ पे बचा वाई, यहाँ से टू वाई निकल गया है, हमने टू वाई स्क्वायर कॉमन किया तो यहाँ पे क्या बचा वाई, यहाँ पे बचा वन। यहाँ पे देखिए हमने माइनस वाई कॉमन किया तो देखिए माइनस वाई निकल गया तो यहाँ पे क्या बचा वाई और यहाँ पे प्लस वन। अब यहाँ पे देखिए हमने माइनस है वन कॉमन किया तो ए माइनस वाला प्लस हो जाएगा और ए भी क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। तो इस तरीके से देखिए क्या हो जाएगा, वाई प्लस वन यहाँ पे भी है, वाई प्लस वन यहाँ पे भी, वाई प्लस वन यहाँ पे भी है, तो हमने वाई प्लस वन को कॉमन कर लिया। अब बचा क्या, two y square minus y minus one हमारे पास ब्रैकेट में बच गया। अब हम लोग इसका गुणनखंड कर लेते हैं, तो चलिए हम लोग इसका गुणनखंड करते हैं। इसका गुणनखंड करने का रूल क्या है, वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट को आप मल्टीप्लाई करिए अचर पद से, तो वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है टू, और टू को हमने मल्टीप्लाई किया अचर पद से, अचर पद क्या है माइनस वन, तो टू इंटू में माइनस वन माइनस टू आ गया। अब इसको कुछ इस तरीके से ब्रेक करना है, जोड़ने या घटाने के बाद माइनस वाई आना चाहिए। तो कैसे करें आप लोग सोचिए, हम अगर माइनस टू को मल्टीप्लाई कर दें, माइनस टू को मल्टीप्लाई कर दें वन से, तब भी देखिए हमारे पास माइनस टू ही आ रहा है। अब यहाँ से अगर हम लोग minus two y plus y कर दें तो हमारे पास देखिए माइनस वाई हमको मिल जाएगा, माइनस टू वाई में से वाई घटाइएगा तो माइनस वाई हो जाएगा। अब माइनस वाई के स्थान पर हम लोग यही रख देंगे, तो रख दीजिए, तो रख दीजिए, देखिए क्या हो जाएगा टू वाई स्क्वायर, यहाँ पे रखना है माइनस टू वाई प्लस में y, minus two y plus में वाई हमने रखा, यहाँ पे माइनस वन, और इसको हल कर लीजिए, वाई प्लस वन। और स्टूडेंट्स यहाँ पे देखिए हमने यहाँ से two y, two y common कर सकते हैं ना इसमें से, तो हमने टू वाई कॉमन कर लिया, बचा क्या, टू वाई निकल गया तो वाई माइनस वन बचा। अब यहाँ से हमने प्लस वन कॉमन किया तो यहाँ पे क्या बचा, वाई माइनस वन बचा, तो जो बचा उसको राइट कर लीजिए। यहाँ पे वाई माइनस वन, यहाँ पे भी वाई माइनस वन, तो एक ब्रैकेट में हमारा वाई माइनस वन और बचा क्या टू वाई प्लस वन, और दूसरे ब्रैकेट में हमारा क्या हो जाएगा टू वाई प्लस वन। तो इसको लिख लीजिए y plus one y minus one और टू वाई प्लस वन क्या हो गया? यहाँ पे जो हमें बहुपद दिया गया था उस बहुपद का हमने क्या निकाल लिया? गुणनखंड। और यही हमारा क्या हो गया स्टूडेंट्स? आंसर हो गया। तो my dear students, इस तरीके से हमने इस question number four and five को सॉल्व किया। तो my dear students, अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए गाइस, आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.